तकनीकी दिक्कतों के चलते जिनका पेपर कल तेरह तारीख को नहीं हो पाया, वो आज चौदह तारीख को पेपर अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं, क्योंकि बहुत सारी तकनीकी दिक्कतों के कारण उनका एग्ज़ाम नहीं हो पाया। लेकिन जिनका सबमिट हो गया किसी भी तरह से, किसी भी तकनीकी प्रॉब्लम के कारण, तो वो आज एग्ज़ाम नहीं दे सकते हैं। और आज एक इम्पॉर्टेंट सूचना है जिसमें टाइम बढ़ा दिया गया है। कल तीन बजे से ओपन होनी थी, हुई थी लिंक, लेकिन आज दोपहर दो बजे से शाम आठ बजे तक परीक्षा आप दे सकते हैं। ध्यान रखिए, टाइम बढ़ा दिया गया है। कल आप तीन बजे से जो लिंक थी वो ओपन हुई थी, लेकिन आप आज दो बजे से ही शाम आठ बजे तक अपनी परीक्षा दे सकते हैं। तो जितनी भी तकनीकी प्रॉब्लम हो, हो रही थी उन पर सुधार किया जा रहा है। और अगर आप और जानकारी जानना चाहते हैं तो युवा जोश का एक ऑफिशियल पेज है, वहाँ पर जाकर भी आप बहुत सारी जानकारियाँ पा सकते हैं। और जिनको ओटीपी को लेकर समस्याएँ थीं तो वो क्या करें, ओटीपी अगर नहीं मिलता है तो आपको मैंने पहले वीडियो में बताया था कि आप अच्छे नेटवर्क में जाइए। ओटीपी से प्रॉब्लम जितनी भी है वो सारी आज हल हो सकती हैं, क्योंकि जिनका ओटीपी नहीं आया या पेज बंद था, पेज ओपन नहीं हो रहा था, तो आप अच्छे स्थान पर जाएं जहां नेट नेटवर्क आए तो ओटीपी आपको मिल जाएगा आज। और वेबसाइट को बंद करके वापस खोलें, यानी कि हर एक बार अगर नहीं आता है एक बार में ओटीपी तो आप वेबसाइट को बंद करिए, दोबारा से फिर युवा जोश पर जा कर के फिर से खोलिए उसे। और सारे टैब बंद कर रहे हैं, एक भी टैब खुलना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर टैब खुला रहेगा तो नहीं खुलेगा, दूसरा टैब अगर खुला रहेगा आपका ओपन रहेगा तो फिर नहीं हो पाएगा और सबमिट होने के भी ज़्यादा चांस है, अपने आप भी सबमिट हो सकता है। और कोशिश करें बीच में कोई मोबाइल में मैसेज या कोई दूसरा टैब गलती से भी ना खुले या फ़ोन ना आए, तो ऐसा करके आप आज एग्ज़ाम अपना दे सकते हैं। और टाइम याद रखिए, टाइम है दो बजे से आठ बजे के बीच में, दो बजे से आठ बजे के बीच में आप अपनी परीक्षा दे सकते हैं। ओटीपी से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम है वो आपकी आज दूर की जा सकती है और आप सही से परीक्षा दे सकते हैं। अगर और भी जानकारी चाहते हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। लोगों ने कुछ भी नहीं खोला था और फिर भी उनका सबमिट हो गया, आधे अधूरे क्वेश्चन ही सबमिट हो गए। अगर आपकी भी ऐसी कोई समस्या है तो इसका अभी तक तो सल्यूशन नहीं है, अगर कोई सल्यूशन इसका आता है तो हम आपको ज़रूर अपडेट करेंगे, इसलिए आप हमें सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिए। दूसरा, जब मैं मोबाइल नंबर डालता हूँ या लॉगिन करता हूँ पर उसमें लिखकर आता है कि something wrong please contact organiser, तो अगर ऐसा अगर आपके पास एसएमएस आ रहा है तो इसका एक हल है कि आप बार बार इसे करते रहिए, लेकिन कितनी बहुत से लोगों ने 25 से 30 बार भी किया फिर भी उनका नहीं खुला। तो ऐसे लोगों के पास चांस है कि वो कल फिर से ट्राई कर सकते हैं, ओपन हो जाएगा, क्योंकि बहुत से लोगों का ऐसा हुआ लेकिन बाद में फिर लॉगिन हो गया, इसके बाद उन्होंने एग्ज़ाम दे पाया। अगर आपकी अगर ऐसी कोई समस्या है तो आप इसे लॉगिन करके बार बार ट्राई करते रहिए, फिर भी अगर नहीं होता है तो आ, आज कल जो एग्ज़ाम होगा 14 September को शाम को 3 बजे, उसमें आप फिर से कर सकते हैं। ओटीपी नहीं आ रहा है तो क्या करें? जिसका ओटीपी नहीं आ रहा है अब उसे भी बार बार ट्राई करना है और रिफ़्रेश करते रहना। इसका तो हल है, क्योंकि अगर ओटीपी नहीं आ रहा है, ओटीपी जनरेट नहीं हो रहा है, कोई कोई का ओटीपी पूरी तरह से लॉगिन ही नहीं कर पा रहे हैं, समथिंग वाज वेंट रॉन्ग करके आ रहा है, तो इसका हल है। और कुछ लोगों ने जो भी तो ऐसी बहुत सारी समस्याएं जिनका कोई अब सॉल्यूशन अभी तक उपलब्ध नहीं है, अगर होगा तो हम आपको ज़रूर बताएंगे। लेकिन कुछ ऐसी समस्याएं हैं जो कि हल की जा सकती हैं। अगर आपका नहीं आया है तो आप क्या कर सकते हैं, ओटीपी के लिए उसका उसको जान लेते हैं। जिन लोगों का ओटीपी नहीं आया वो ध्यान से सुने, क्योंकि ओटीपी अगर जिनका नहीं आया वो क्या करें, अच्छे नेटवर्क में आएँ, वेबसाइट को बंद करके वापस खोलें, सारे टैब बंद करके बस युवा जोश खोलें। यानी कि अगर कोई और भी टैब आपने गूगल में खोल रखा है तो उसे पूरी तरह से बंद कर दें और कल जब आप एग्ज़ाम देने बैठें तो किसी ऐसे स्थान पर जाएं ताकि कोई वहाँ पर नेट का प्रॉब्लम ना हो, वहाँ पर अच्छे से नेटवर्क एक्सेस कर सकें। और अगर एक बार नहीं खुलता है तो आप बार बार उसे रिफ़्रेश करके फ़ोन को बंद करके टैब को दोबारा से ओपन करके लॉगिन करिए, शायद आपका हो जाए। जिन लोगों का ओटीपी नहीं आया वो ऐसा कर सकते हैं। और जिन लोगों का सबमिट हो गया और कुछ क्वेश्चन कर पाए उन्होंने फिर भी सबमिट हो गया है, कुछ नंबर से रिलेटेड रॉन्ग information आ रही है, तो उनके लिए अभी तक कोई सोल्यूशन नहीं है। तो जिनका ऐसा है वो कल एग्ज़ाम अपना दे सकते हैं।